Welcome friends, welcome to the channel. एक बार फिर से Review, और आज मैं बताने वाली हूँ कि summer के लिए samsung3in1 convertible fridge की क्या temperature setting होनी चाहिए। बहुत सारे सब्सक्राइबर ने पूछा है कि विंटर अब चला गया, फरवरी मार्च आ गया है, तो अप्रैल में और गर्मी बढ़ेगी और अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर तक टेम्परेचर जो है fridge का कितना रहेगा। तो मैं अभी बता दूं, मैंने पहले भी वीडियो में बनाकर बताया है कि कितना होना चाहिए, लेकिन अभी मैं सिर्फ summer के लिए बता रही हूँ। तो अभी जैसे कि ये फरवरी है, यहाँ पे आप देख लें, ये जो है माइनस फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस मैंने, अ, फ्रीज़र का रखा है, और यहाँ पर देख लें सेवन डिग्री सेल्सियस जो है ये fridge का रखा हुआ था। ये, ये दोनों टेम्परेचर मेरा जनवरी और फरवरी में था, दिसंबर जनवरी फरवरी पे में था। मैंने माइनस सेवनटीन और माइनस फाइव भी यूज़ किया विंटर में। लेकिन अब जो है गर्मी आ रही है, अप्रैल मई जून जुलाई बहुत गर्मी रहती है, तो उसमें मैं आपको बताऊंगी कि आप जो है यहाँ, मैं यहाँ दाब रही हूँ, ये, ये लिखा हुआ है fridge, fridge के लिए मैं बता रही हूँ। तो fridge के लिए आप यहाँ पे इसको प्रेस करें तो ये चला गया फाइव से थ्री पर, थ्री डिग्री सेल्सियस पर, फिर जाएगा टू। तो आप टू डिग्री सेल्सियस पे रख सकते हैं अभी, जैसा कि मार्च चल रहा है। तो मैंने ये fridge के लिए बताया है, fridge के लिए बताया है टू डिग्री सेल्सियस। जून जुलाई में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो आप वन डिग्री सेल्सियस पे कर दें। तो चलिए अब बताते हैं fridge के लिए, फ्रीज़र के लिए, सॉरी fridge मैंने बता दिया टू डिग्री, यहाँ पे कवर नहीं कर रहा, इस तरह से देखिए ये टू डिग्री सेल्सियस मैंने कर दिया। अब आते हैं फ्रीज़र को लेकर। तो फ्रीज़र अभी जो है ये माइनस फिफ्टीन पे सेट है, तो अब मैं इसे ले जाऊंगी, यहाँ प्रेस करूंगी, सेवनटीन पे गया, फिर प्रेस करूंगी नाइनटीन पे गया, माइनस नाइनटीन पे, और अभी मैं इस पर कर दे रही हूँ माइनस ट्वेंटी वन डिग्री सेल्सियस पे मैंने सेट कर दिया, अभी मार्च है तो। और आप इसे minus twenty three degree Celsius कर दें, अप्रैल जून जुलाई जैसा आपको ठंडा चाहिए उस हिसाब से। तो अभी minus twenty one degree Celsius जो हो गया फ्रीज़र के लिए, और टू डिग्री सेल्सियस हो गया fridge के लिए। तो अभी जो है आप इसी टेम्परेचर पे रखें, जुलाई जून जुलाई पे आप माइनस ट्वेंटी थ्री या वन डिग्री सेल्सियस पे रखें। तो मैंने बता दिया इस तरह से करके आप अपना टेम्परेचर सेट रखें fridge का, इस पे रखेंगे तो आपको आराम से कूलिंग मिलेगी। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और लाइक भी करके जाइएगा। Till then bye bye.